आज की LPG पंचायत में प्रमुक रूप से उपस्थित, केंद्री पेट्रोलियम और प्राकर्टिक, गैस तता कौशल विकास इवं उद्यमिता मंत्री, स्री धर्मिंद प्रधान जी यहां पर जो मुझे बताया गया लगवग 27 प्रदेशों के हमारी लावार्थी बेहन और बेटियां एक कत्रत हुई हैं, जिनकी संख्या लगवग 104 बताई गयी है, देवियों और सज्जनों यह कुछ च्छन भावोग होने के हैं हमारी एक बहन ने जो 36 गड़की थी जिसने कहा कि समय तो आम नहीं खरीच सकते हैं, लेकिन उज्जुला खरीच कर समय बचा सकते हैं मुझे लगता है मंत्री जी, आपकी वो ज्वला योजना का यह अगर एक सार गर्वित वाक्य बने तो बहुत अच्छा होगा पाँच बहने आई, 36 गड़, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, उडिशा सभी ने बातें तो अपनी जुवान से की, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उनकी जुवान नहीं बलकि उनका दिल बोल रहा है महिलाओं के खासकर ग्रामीर महिलाओं के कल्यान के लिए सफलता पूर्वक आगे बढ़ रही उज्वल यूजना को और भी मजबूत बनाने के लिए आयुजित राश्पती भवन में इस पंचायत के सुभारं भवसर पर इन सभी महिला लावार्थियों के बीच आकर मुझे प्रसन्नता हो रही है एल्पी जी पंचायत का सुभारं आज शिवरात्री के पावन पर पर दिल्ली में हो रहा है यह और भी खुसी की बात है आप सभी को शिवरात्री की बधाई और शुक्त कामना है आज यहां कुछ मेलावने अपने अनभो साजा करके इस योजना से होने वाले बदलाव को बहुत अच्छी तरह समझाया और हम सबको समझाया जिन मेलावने अपने अनभो साजा किये वो उनके अपने अनभो थे लेकिन जो यहां पर लगबक सो हमारी लावार्थी बहने आई हुई है वो अनभो उनका भी प्रतनेद्वत्त कर रहे थे जो यहां पर नहीं आ सके है जिसकी संख्या बताएगी तीन करोड चालिस लाख यह उनकी भी जो कहानी है उस कहानी के दर्द को उन्हों ने जो है आज बयान किया है सरकार की मैं इस पहल की सराहना करता हूँ विशेश कर हम सब लोगों ने देखा अपने मंत्री जी भी बोलते समय भावुख हो गए थे और उसके पीछे एक ही कारण है जब किसी व्यक्ति को संबेदना होती है किसी की दर्द को देखकर किसी की पीड़ा को सुनकर तो यह एक स्वाभाविक स्वाभाविक छण होता है इसलिए मैं धर्मेंद प्रधान जी यह उनकी पूरी मंत्राले की जो टीम है उसकी मैं प्रशंसा करता हूं गाओं की महिलाएं घर परिवार के लिए चूले पर खाना बनाती है चूले में उन्हें कोईला ये लकड़ी जलानी पड़ती है इन सभी इंधनों को जलाने से काफी धुआ निकलता है ये धुआ उनकी आखों और फेफरों को तो खराब करता ही है उन्हें और भी बहुत सी तकलीफे होती है कभी-कभी तो उनकी आखों की रोशनी तक चली जाती है दमे की बीमारी होना और उसका गंभीर रूप लेना एक आम बात है कभी-कभी वे जानलेवा दुरगटनाओं की भी सिकार हुई है घर के अंदर चूले में जलती लकडी के धुए की चपेट में बच्चे भी आ जाते हैं जो रस्वई के काम में लगी अपनी मा के आसपास घूमते रहते हैं सही बात तो यह है कि हमारी महिलाएं जो एल पी जी सुविधा से बंचित है उन्हें धुएं का जहर पीना पड़ता है संयोग से सिवरात्री जो आज पर्व है यह भी उस देवता की पूजा हे तु मनाया जाता है जो जहर पीने के लिए जाने जाते हैं वो हैं भूले शिवशंकर मुझे याद आता है प्रसिद राष्ट कवी मैतली सरण गुप्त की उन दो पंक्तियों का जिनका मैं वो लेक करना चाहूंगा उन्होंने कहा था कि मनुझ दुख्द से दनुझ रुधिर से अमर सुधा से जीते हैं इसका मैं अर्थ थोड़ा सा यह बहुत कठेन उनका हिंदी है इसलिए मनुझ दुख्द से इनसान तो दूध पी करके जीता है दनुझ रुधिर से राक्षस खून पी करके जी सकता है अमर सुधा से जीते हैं अमर अर्थात देवतागर वो जो है सुधा अमरत्य जिसको कहा जाता है अमरत्य पान करके तब जीते हैं किन्तु हलाहल भाव सागर का अर्थात यह जो हलाहल जिसको जहर कहते हैं यह संसारिक रुपी जो जहर है किन्तु हलाहल भाव सागर का सिव संकर ही पीते हैं इसी तरह हमारी बहन बेटियां भी दुवा रूपी जहर अपने परिवार के लिए पीती है। और एक बहन ने कहा भी कि मुझे खुशी उस दुवे के जहर को पी करके भी होती थी कि जब वो खाना पकाती थी अपने बच्चों के लिए अपने परिवार के खाते रहे एक डबलू एच्छों की एक रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक चाहर दिवारी के अंदर कि हवा के प्रदूशन से भारत में हर साल तकरीबन पांच लाख लोग असमय मृत्यू का सिकार होते हैं बीमारी के अलावा और भी बहुत से नुकसान होते हैं घरों के बच्चे खास कर बेटियां ऐसे चूलों की बज़े से बीमार तो पड़ती ही है उनका जो समय और ताकत खेल कूद और पढ़ाई लिखाई में लगनी चाहिए वे इधन इखटा करने के लिए मा की मदद करने में और धूएं से पैदा होने वाली तकलीफों से जूजने में खब जाती है यही नहीं पूरे परिवार की आमदनी पर भी ऐसे चूले चौके का बुरा असर पड़ता है जो समय और शक्ति किसी और काम में खेती बाड़ी, दुकानदारी या कोई अनकाम धंदा में लग सकता है वह भी वरबाद होता है लकणियां वा कोईला आध जलाने से हम सब लोग जानते हैं पर दूशन बढ़ता है इन सभी तकलीफों और नुकसान देह परिणामों पर ध्यान देने से उजला योजना का महत तो अधिक हो जाता है यह पूरे देश के लिए खुसी की बात है कि जिन तकलीफों का मैंने जिक्र किया उनसे उजला योजना की साहता से अभी तक 3 करोड 40 लाग परिवारों को मुक्ती मिली है परणाम सुरूप इन 3 करोड 40 लाग मैलाओं समेत देश में लगबग 14-15 करोड की आवादी रसोई घर के धुए से मुक्त हो गई है मुझे बताया गया है कि भारस सरकार द्वारा उजला योजना के तहत यल्पी जी की सुविधा को अभी मंत्री जी ने भी उसका उल्लेक किया लगबग 8 करोड परिवारों तक पहुचाने का लक्ष रखा गया इससे इस योजना का लाब लगबग 25-30 करोड लोगों तक पहुचेगा सबसे खुशी की बात ये है कि इन लगबग 8 करोड महिलाओं को परमपरगत चूले से जूरी तकलीफों से मुक्ती मिल जाएगे इन महिलाओं और उनकी बेटियों के स्वास्त को लाब मिलेगा साथ ही उनका समय बचेगा जिसका उपयोग कोई पढ़ाई लिखाई और दूसरे उपयोगी कामों के लिए कर सकती है आज जरूरत है कि लपी जी की सुविधा का उपयोग करने वाली महिलाएं आपस में मिलें, बैठें, बात करें, अपना अनभो बाटें, सला मस्बरा करें इसी तरह से उज्जुला योजना के बारे में जो जागरूपता है उसका प्रचार और प्रसार होगा पंचायत की सही मायने में सार्थकता भी तभी सिद्ध होगी मुझे विश्वास है कि उज्जुला योजना के तहट यल्पी जी पंचायत की आज की ये पहल बहुत ही उपयोगी साबित होगी इस तरह उज्जुला योजना महिलाओं के स्वास्थ, समय, उर्जा, रुपए पैसे की द्रस्टी से लाब पहुचाते हुए सही मायने में नारी सशक्ती करण को मजभूती प्रदान करना है एल्पी जी पंचायतें उज्जुला योजना को तेजी से तथा प्रभावी ढंग से आगे बढ़ाने में बहुत ही उपयोगी सिद्ध होंगी मंत्राले का लगबग एक लाग इसी प्रकार की पंचायतें आयुजित करने का भी जो लक्ष रखा गया है वह भी बहुत सराहनी है महिलाओं के स्वास्त, कल्यान और ससक्ती करण के जरिये सामाजिक नियाय को आगे बढ़ाने के इन सराहनी प्रियासों के लिए मैं एक बार फिर केंदरी पेट्रोलियम और प्राकरतिक गैस मंत्राले को बधाई देता हूँ मैं उज्वला योजना और लपीजी पंचायत की सफलता के लिए शुब कामनाई देता हूँ मुझे पूरा विश्वास है कि लपीजी पंचायतों के जरिये उज्वला योजना अपने नाम के अनुरूप हमारी माताओं, बहनों और बेटियों के भविस्व को भी उज्वल बनाएगी धन्यवाद जहिंद